जहाँ टिकट खिड़की हमेशा होती है वहीं पे छः, सिक्स्थ, सेवेंथ और एट्थ अक्टूबर को टिकट की बिक्री वहाँ से होगी। और इस बार ऑनलाइन भी टिकट्स अवेलेबल रहेंगे, तो तीन दिन तक वो टिकट्स सेल पे रहेंगे।
इस त्योहारी सीजन रांची के लोगों का मज़ा दोगुना होने वाला है। दोगुना इसलिए क्योंकि दुर्गा पूजा और दीपावली के बीच रांची के JSCA स्टेडियम में एक इंटरनेशनल मैच होने वाला है। 9 अक्टूबर को ये इंटरनेशनल मैच है और आप देख सकते हैं अभी हम JSCA स्टेडियम में मौजूद है और हमारे साथ बात करने के लिए JSCA के पूर्व उपाध्यक्ष और ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के मेंबर अजय नाथ शाहदेव जी, इन्हीं से विशेष बात करते हैं। सर, कौन सा इंटरनेशनल मैच होने जाने वाला है, कब होने वाला है?
देखिए, इंडिया साउथ अफ्रीका सीरीज़ का दूसरा अंतर्राष्ट्रीय मैच वनडे इंटरनेशनल जो है वो रांची में होगा 9 अक्टूबर को। और ये पूरे झारखंड वासियों के लिए, खास करके रांची के लिए एक गौरव की बात है कि हम लोग हर वर्ष की भांति इस बार भी एक अंतर्राष्ट्रीय मैच यहाँ होने के लिए जा रहा है।
सर, इस बार जो अंतर्राष्ट्रीय मैच होना है तो रांची के और झारखंड के लोग JSCA स्टेडियम में मैच देखने के लिए काफ़ी उत्सुक रहते हैं, तो टिकट्स की बिक्री उस मैच की कब से शुरू होगी, क्या कुछ रेट है अगर बता पाएँ तो?
देखिए, छः, सात और आठ तीन दिन तक टिकट्स जो हैं टिकट खिड़की से अवेलेबल रहेंगे। जो स्टेडियम के जो वेस्ट साइड में जहाँ टिकट खिड़की हमेशा होती है वहीं पे छः, सिक्स्थ, सेवेंथ और एट्थ अक्टूबर को टिकट की बिक्री वहाँ से होगी। और इस बार ऑनलाइन भी टिकट्स अवेलेबल रहेंगे, तो तीन दिन तक वो टिकट्स सेल पे रहेंगे। और हमें विश्वास है कि पहले की तरह ही फुल हाउस यहाँ पे रहेगा। सबसे जो आ, सस्ते दर का टिकट है वो ग्यारह सौ रुपये और जो सबसे एक्सपेंसिव टिकट है वो करीब वो दस हज़ार रुपये का वो टिकट है विथ हॉस्पिटैलिटी। और बाकी जो रेट्स हैं वो हम लोगों ने मीडिया को रिलीज़ भी कर दिए हैं, उससे आपको सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। और मेरा आप लोगों से भी आग्रह होगा कि ये जो छः, सात और आठ के डेट्स और इसके अलावा जो टिकट्स के रेट्स हैं, किस विंग के कितने हैं, इसको भी आप लोग अपने यहाँ का चैनल के माध्यम से लोगों को बताएंगे तो लोगों को आसानी होती है। और मैंने ये इनफैक्ट मैं आपके चैनल्स के माध्यम से ये अपील भी करना चाहूँगा कि जब भी यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय मैच हुए हैं, यहाँ के दर्शकों ने बहुत ही अच्छी खेल भावना का परिचय दिया है। और इस बार का जो अंतर्राष्ट्रीय मैच है, पहली बार ऐसा होगा कि अमिताभ चौधरी सर के बगैर हम लोग किसी मैच का आयोजन कर रहे हैं, तो इसलिए जिम्मेवारी भी बड़ी है। और रांची के, झारखंड के लोग हमेशा इस बात को याद रखते हैं कि ये स्टेडियम का तोहफ़ा जो इस राज्य को मिला है, वो अमिताभ सर की वजह से मिला है। और ये एसोसिएशन की तरफ से भी ये मैच जो है उनको डेडिकेटेड होगा। और जिस तरीके से अमिताभ सर हमेशा मैच के सफल आयोजन के लिए कड़ी मेहनत करते थे और मैच के जब से सूचना मिलती थी तब से वो एक एक तैयारी में जुटे हुए रहते थे और लोगों को जोड़ते थे। तो JSCA के सभी मेंबर्स, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के जो सदस्य हैं, जो मीडिया के साथी हैं, जो यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं, झारखंड सरकार से जो मदद हमें मिलती है, तो हम लोग सारे लोग मिलके इस मैच को सफलतापूर्वक आयोजन करेंगे। क्योंकि जब भी कोई अंतर्राष्ट्रीय मैच होता है तो पूरा फोकस जो होता है वो आपके राज्य के ऊपर भी होता है और उस स्टेडियम पर्टिकुलर के ऊपर होता है कि आप कितने सफलतापूर्वक मैच का आयोजन करते हैं। और जैसा कि आप लोग लगातार हर वर्ष देखते हैं कि यहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो स्टेडियम का जो रख रखाव है, इसे सारे लोग पसंद करते हैं। इनफैक्ट जो कमेंटेटर्स जो पूरे देश दुनिया से लोग आते हैं वो भी यहाँ के फैसिलिटीज़ को हमेशा प्रेज़ करते हैं कि ये आ, हमारे देश के बेहतरीन स्टेडियम्स में से एक है, यहाँ की फैसिलिटीज़ वर्ल्ड क्लास है। और दर्शकों के हर हर समय की तरह रांची के दर्शक खेल प्रेमी हैं, खेल भावना का परिचय देते हैं और इस बार भी ऐसा ही होगा।
और क्या कुछ तैयारियाँ अभी से स्टार्ट हो गई हैं मैच को लेकर और क्या कुछ बाकी रह गया है?
देखिए, आप तो देख रहे हैं कि बारिश भी हो रही है, लेकिन ग्राउंड की तरफ आप अगर कैमरा को फोकस करेंगे आप देखेंगे कि बिल्कुल ही ग्रीन है। और स्टेडियम का ये अमिताभ सर ने लगातार, वो हमेशा मैच जब मिलता है तब तैयारी होगी, ऐसे नहीं, वो सालों भर इस ग्राउंड में मेंटेनेंस वर्क लगा रहता है कि कभी भी कुछ अगर कमी होती है तो हम लोग उसी वक्त उसको दुरुस्त करने की कोशिश करते हैं। इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है तो मेंटेनेंस के इशू हो सकते हैं, लेकिन उसको हमेशा लोग रखे। हमारे यहाँ जो सीईओ हैं ए के सिंह साहब, वो लगातार इस पर निगाह रखते हैं। जो पिच के जो क्यूरेटर हैं, तो जो पूरी टीम है जो अमिताभ सर के द्वारा बनाई गई जो JSC की टीम है, वो अपने अपने कामों को बखूबी अंदाज देती रहती है। और मेंटेनेंस का काम अभी भी कुछ कुछ और जो लास्ट समय के जो मेंटेनेंस के इशू होते हैं उस पर भी काम चल रहा है। बाकी सारे टिकट्स के आप प्रिंटिंग हो, जो एसोसिएशन के मेंबर्स हैं अलग अलग ज़िले से जो जिनको टिकट्स लेना होता है, रिक्वेशन आता है, उसके लिए भी मीडिया रिलीज़ जा चुकी है, खबर जा चुकी है। तो सारा कुछ जो है वो व्यवस्थित है। और बाकी बस हम लोग यही प्रार्थना करेंगे कि ये मैच सफलतापूर्वक हो जाए और उस समय मौसम जो है वो साथ दे, ताकि मौसम खुला रहे और मैच पूरे पचास ओवर का हो सके।
यानी कि इस बार 9 अक्टूबर को जो मैच होना है, ये कहे तो अमिताभ चौधरी सर के लिए डेडिकेटेड होगा।
देखिए, ये स्टेडियम, ये एसोसिएशन का जो क्रिएशन हुआ था और स्टेडियम के बनाने में सिर्फ और सिर्फ अमिताभ सर का जो योगदान था, वो ज़मीन लेने से लेके स्टेडियम निर्माण के समय उन्होंने बिल्कुल इसे अपने एक बच्चे की तरह इसको बड़ा किया है। और जो उनका फोकस रहता था हमेशा कि बड़ी ही विपरीत परिस्थिति में स्टेडियम का निर्माण हुआ था। और जो JSCA के मेंबर्स हैं, जो कमेटी के लोग हैं, जो अध्यक्ष हैं, सचिव हैं और जो बाकी भी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के लोग हैं, सब लोग इसको लेके बड़े सेंसिटिव रहते हैं कि मैचेस का आयोजन जो जिस तरीके से उन्होंने हर हर चीज़ के लिए अलग अलग कमेटी बनाई हुई है, या जो शुरू से एक परंपरा चली आ रही है। जब अमिताभ सर यहाँ पे JSCA के अध्यक्ष हुआ करते थे और स्टेडियम में मैच होते थे, तब से जो एक परंपरा चली आ रही है, उस परंपरा को निर्वहन करते हैं और कभी कोई नई समस्या आती है तो उसको भी दूर करने के लिए जो प्रयास हुए हैं तो उससे भी हम लोग सीख लेते हैं और अगले मैच में उसको भी कहीं लीकेज हो, कहीं कुछ प्रॉब्लम हो तो उसको हम लोग ठीक करने का प्रयास करते हैं। और मैंने लगातार देखा है कि मैच के तुरंत बाद भी जो फीडबैक की मीटिंग वो करते हैं, उससे हम लोगों को तुरंत में फीडबैक मिल जाता है कि कहाँ कुछ कमी रह गई, क्या उसको दूर किया जा सकता है और उसे हम लोग उसी वक्त दूर करते हैं।
तो रांची के दर्शक और साथ ही बिहार झारखंड के तमाम दर्शक जो JSCA स्टेडियम में मैच का लुत्फ़ उठाना चाहते हैं, उनके लिए बड़ी खबर है। 9 अक्टूबर को भारत और साउथ साउथ अफ्रीका का वनडे मैच यहाँ होना है और जिसको लेकर तैयारी भी ज़ोरों शोरों से शुरू हो चुकी है। हम उम्मीद करते हैं तमाम खेल प्रेमी इस मैच का लुत्फ़ जरूर उठाएंगे। वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। सहयोगी जितेंद्र के साथ मिथिलेश सिंह, धन्यवाद।